जेल में परचम लहराओ तुम पाकिस्तान का, अभी तुम India छोड़ दो, India बाद में लहरा लेना, यहां पे भी आ जाना, पहले वहां पे जेल में लहरा लो परचम। तो इनका खुद का <laughs> इनका बुजुर्ग, ये दोनों बिल्कुल भाई भाई हैं, करण अर्जुन टाइप, और इन्होंने बोल दिया है कि भाई मुझको रानी ने बोला कि सर में दर्द हुआ पाकिस्तान के, तो बोला कि यार India यार एक दवाई दे दो यार, बड़ा सर में दर्द है। तो India ये ले डिस्प्रिन ले ले, है ना जिहाद का जज्बा, तो जाओ राष्ट्रीय राइफल कैंप के अंदर घुसो, हम भी तो देखें ना कितनी औकात है तुमने, हम भी तो तारीफ करें। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्य और आप देख रहे हैं the Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। अच्छा दोस्तों, पाकिस्तान में बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज हो गई है। एक लेफ्टिनेंट जनरल थे अमजद शोएब, रिटायर्ड, और टेलीविजन पे काफी आते हैं पाकिस्तानी टीवी पे। ऐसी कोई रात नहीं है जहां पे वो पाकिस्तानी टेलीविजन पे ना हो, और ऐसा कोई दिन नहीं है। और उनका अपना यूट्यूब चैनल है और दिन भर बुजुर्ग ने जहर उगलना है, दिन भर जहर उगलना। अच्छा, जहर हम भी उगलते हैं, ऐसी बात नहीं है कि हम पाकिस्तान के लिए कोई नेक ख्वाहिशात रखते हैं दिल में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आप ये मत सोचिएगा कि मेजर साहब खुद तो आप डेली पाकिस्तान की क्लास लेते हो और अगर किसी ने कुछ बोल दिया तो आपको बुरा लग गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, राइट। लेकिन ये जहर उगलते उगलते ये भूल गए अमजद शोएब साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड, कि अपने मुल्क के खिलाफ जहर, क्योंकि बेसिकली देखो सांप की नीयत तो सांप की नीयत होती है, है ना। ऐसा तो नहीं हो सकता कि जो सांप है वो दुश्मन के लिए तो सांप रहे लेकिन अपने लोगों के लिए वो खरगोश बन जाए, that is not possible. तो ये जो बुजुर्गवर थे अमजद शोएब साहब, लेफ्टिनेंट जनरल, ये फुंफकारते थे, Bharat ये जिहाद फी सबीलिल्लाह, काफिरों को ये बम मार दो। अच्छा, मारते मारते बम इस तरफ करते करते इनका फन ऐसे हो गया उल्टा, ऐसे टुवर्ड्स रावलपिंडी ये फुंफकारने लगे। अच्छा, इनको पुलिस पकड़ के ले गई, ठीक है। अब इनका होगा सॉफ्टवेयर अपडेट, ठीक है। और मैं आपको एक और बात बता दूं, बहुत बड़ी बात है, पाकिस्तान में एक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड को अरेस्ट करना, it's a very big thing. और पुलिस पकड़ के ले जाए, यानी कि मेरा यह मानना है, हो सकता है मैं गलत हूं, लेकिन जितना मैं पाकिस्तान को जानता हूं, मैं कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूं कि पहले पुलिस ने या सरकार ने रावलपिंडी, जो इनके आर्मी के हेडक्वार्टर्स हैं, जीएचक्यू जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी, जहां पे पाक फौज बैठती है, वहां पे उन्होंने परमिशन ली होगी कि अमजद शोएब है, बहुत ज्यादा बोल रहा है, इसके स्क्रू टाइट करने हैं जरा, इसका सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, और श्रीमान क्या हमें अनुमति है? उन्होंने बोला अनुमति है, ले जाओ। अब इसकी पतंग उड़ाएंगे बुजुर्ग की, ठीक है। मैं उनके एक दो वीडियोस मैं चाह रहा था डालूं, लेकिन वो फिर वो कॉपीराइट वाला मामला हो जाता है, वरना इनका डेली था कि हम ये क्यों नहीं कर देते, हम ऐसा कर दें, हम अच्छा।
हम ये क्यों नहीं कर देते, हम ये क्यों नहीं कर देते। इन्होंने तब नहीं करा तब ये फौज में सर्विंग लेफ्टिनेंट जनरल था, तब ये अपने कॉर्नर के प्लॉट बना रहे थे, तब ये जमीनें घेर रहे थे सिविलियंस की, तब ये चोरी कर रहे थे, तब ये भ्रष्टाचार कर रहे थे, तब ये करप्शन कर रहे थे। और जैसे ही रिटायर हो गए, जिहाद फी सबीलिल्लाह, हमें जिहाद करना चाहिए। तो ज्यादा जिहाद करने लगे उल्टी तरफ, स्टेट के इंस्टीट्यूशंस को क्वेश्चन करने लगे, ठीक है, फौज की तरफ, सरकार की। पाकिस्तान में एक लेवल तक टॉलरेट करते हैं वो लोग ना। पाकिस्तानी सिस्टम का यह कि एक Bharat जैसा नहीं कि आपको जो बोलना है आप दंदनाते बोलते चले जाओ, अनलिमिटेड लाइसेंस है आपके पास, ना ना ना। वहां पे एक लकीर है पाकिस्तान में, और वो लकीर दिखाई नहीं देती किसी को दोस्तों, वो लकीर महसूस करी जाती है और आपको पता लग जाता है कि कब आपने वो लकीर, वो लाइन आपने पार कर दी है। तो भाई साहब ने, बुजुर्ग ने, चचा ने वो लकीर पार कर दी, चचा को अंदर ले लिया, ठीक है। और हो ना हो Pak Army के आशीर्वाद से इनको अंदर लिया गया है। तो ये बहुत बोलते थे जिहाद करना चाहिए, ये भी चाह रहे थे कि झंडा वंडा लाल किले पे सब्ज परचम अपना लहरा दें पाकिस्तान का, इनके बड़े मन की ख्वाहिश थी। अभी तो इनसे बोलो कि भैया जेल में परचम लहराओ तुम पाकिस्तान का, अभी तुम India छोड़ दो, India बाद में लहरा लेना, यहां पे भी आ जाना, पहले वहां पे जेल में लहरा लो परचम। तो इनका खुद का <laughs> इनका बुजुर्ग का खुद का परचम बना के लोग वहां पे लहरा रहे होंगे। खैर, अच्छा, दूसरी खबर जो पाकिस्तान की है दोस्तों, वो है तकरीबन तीन दिन पहले, चार दिन पहले की, लेकिन हम वो खालिस्तान वाला चैप्टर हमारा चल गया था, हम खालिस्तान के ऊपर, तो वो खबर हमारी थोड़ी सी हट गई। तो आज आ, मन में ख्याल आया कि नहीं यार, ये खबर हमें आ, वापस आपके सामने लानी चाहिए। हो सकता है आप सुन भी चुके हैं खबर। पाकिस्तान में जो क्वार्टर मास्टर जनरल है, जो कि पूरा खाना पीना ये सब देखते हैं, इक्विपमेंट और सप्लाई, और बड़ा क्वार्टर मास्टर जनरल का बड़ा लंबा चौड़ा काम होता है। मैं जितना कह रहा हूं वो it's only a small part of it. उसका बड़ा एक एग्जॉस्टिव एक मैंडेट रहता है क्वार्टर मास्टर जनरल के ऑफिस का, चाहे वो Bharat में हो, चाहे अमेरिका में हो, चाहे वो पाकिस्तान में हो, चीन में हो, कहीं पर भी। तो उनको फॉर्मेशन कमांडर्स अब चिट्ठियां लिख रहे हैं, जो डिव कमांडर हैं, कोर कमांडर हैं, ये सब लोग उनको चिट्ठियां लिख रहे हैं कि सर हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं कि हम अपने फौजियों को दो वक्त की रोटी दे दें। या आपके सामने न्यूज़पेपर कटिंग। तो ये पाकिस्तानी मीडिया कवर नहीं कर रहा, Pakistani media is not covering this, क्योंकि भाई अपनी फौज के खिलाफ बोलेंगे तो खुद ही जूते पड़ेंगे उनकी फौज से। लेकिन ये बात है, हमने मीडिया से news निकाली है, या आप, आपकी नजर से भी गुजरी होगी news, कि भाई दो वक्त की रोटी ठीक से अपने फौजियों को नहीं खिला पा रहे, राइट। तो उनका यह है कि अब भूखे पेट जिहाद कैसे लड़ेंगे यार, जो जोश कहां से आएगा? भूखे पेट तो जोश नहीं आता, भूखे पेट जोश तो नहीं आता। तो बोला कि साहब जिहाद कैसे लड़ेंगे ये?
किस तरीके से जिहाद लड़ सकते हैं? तो जो पाकिस्तानी जनरल हैं वो तो करप्ट हैं, वो तो बिल्कुल चोर हैं, वो बिल्कुल उनकी प्रॉपर्टी, उनके प्लॉट, उनके जेवरात, उनके बीवी बच्चों के महल आप देखेंगे आप परेशान हो जाएंगे, है ना। तो ये सब भैया परेशान वरेशान तो होने वाली बात हमारे लिए है नहीं, क्योंकि हमारे जनरल तो हम जानते हैं अच्छी तरीके से कैसे हैं। भारतीय सेना के जनरल बेचारे पेंशन में रिटायर हो जाते हैं और उनका जो छोटा मोटा घर है उसमें रहते हैं, और बहुत रेयर कभी कुछ होगा, किसी के खिलाफ कोई केस हो गया, बहुत रेयर। यहां पे तो हर एक बंदा चोर है। तो जनरल्स ने अपने आप को सेव कर लिया, जो सिपाही है, सिपाही को दो वक्त की रोटी खाने को नहीं मिल रही पाकिस्तान में। इतना बुरा हाल पाकिस्तान का हो चुका है। अच्छा जी, अब हम आते हैं बाकी खबरों पे। पाकिस्तानी सरकार ने, मैं क्विकली आपको पाकिस्तान की कुछ खबरें बता दूं। पाकिस्तानी सरकार ने बोला है कि 25% कोटा है हज पिलग्रिम्स का, जो डॉलर में, अब पाकिस्तानी ऐसा है ना कि कुछ तो बैंक में पैसे हैं, कुछ इन्होंने अपने तकिए और अपने मैट्रेस के नीचे डॉलर छुपा रखे हैं पाकिस्तानियों ने, because they have no faith in the country. अपने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान पे भरोसा है नहीं, अपने बैंकिंग सिस्टम पे भरोसा नहीं, तो चोरों की जमात है, डकैतों की जमात है, है ना। तो इन लोगों ने क्या कर रखा है कि अपने डॉलर छुपा रखे हैं। तो बोला कि जिसको हज जाना है, राइट, आ, तो वो अगर डॉलर में देगा तो हम उसको अलग अलग किस्म की और फैसिलिटीज देंगे। ये फॉरेन एक्सचेंज बढ़ाने का एक और तरीका समझ लीजिए। इन्होंने हज को भी मोनेटाइज कर दिया। इतने भले मानस हैं ये लोग, अब इनको क्या ही बोलूं अपने मुंह से। इन्होंने बोल दिया कि हज में भी हम एक काम करेंगे, जो डॉलर पे देगा उसको हम फेवर करा जाएगा यहां से। और the sources said that Ministry of Religious Affairs had increased the Hajj quota for private operators from 40% to 50%, which might further raised in the wake of persistent foreign exchange liquidity crunch. They said ministry would charge rupees 1 million from each pilgrim under the government scheme, but the Hajj expenses might rise to 1.3 million in case of further depreciation of the rupee. The sources said Saudi government was increasing the tax rate on Hajj by 18 to 20%. तो भैया ये सऊदी अरब से भी चाबी है कि तुम्हें हज करना है तो 18 से 20% उस पर टैक्स है। 1 मिलियन रुपीस यानी कि 10 लाख पाकिस्तानी रुपए, और उसके ऊपर अगर आप डॉलर में देंगे तो आपको फायदा ही फायदा है, ठीक है। यानी कि अपने ही लोगों की जेब काटना पाकिस्तानी सरकार ने शुरू कर दिया है। दूसरी चीज भाई, 4 लोग मारे गए और 14 इंजर्ड हो गए बलूचिस्तान के बरखान में। यह पहला अटैक। दूसरा अटैक खुजर, खुजदर में एक बॉम्ब, एक कोई जगह होगी खुजदर, वहां पे, वहां पे दो पुलिस वालों की जानें चली गई। और तीसरा अटैक वो हुआ है कि एक और जगह हुआ, पुलिस वाले के घर के आगे बम ब्लास्ट पाकिस्तान में हुआ है, आउटसाइड अ कॉप्स हाउस, उसमें कोई मरा मुरा नहीं, लेकिन ये 3 अटैक 24 घंटे में हो गए। तो जो ये कह रहे थे ना कि हम गए हैं वहां पे और हम अफगानिस्तान में गए हैं और हम मिले हैं और हमने उनसे बात करी है और तालिबान ने बोला, तालिबान ने कख नहीं करना। सुनो मेरी बात, तालिबान और तहरीक तालिबान पाकिस्तान एक हैं। पहली अपनी मोटी बुद्धि में घुसा लो, पाकिस्तान के सियासतदानों, अपनी जो तुम्हारी मोटी बुद्धि है उसमें एक बात घुसा लो, दोनों ये भाई भाई हैं, ठीक है, ये दोनों बिल्कुल भाई भाई हैं, करण अर्जुन टाइप। और इन्होंने बोल दिया है कि भाई मुझको राणा जी माफ करना, गलती मारे से हो गई, ठीक है, ये तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, ये तुम्हें मारेंगे कम, घसीटेंगे ज्यादा, और दोनों मिले हुए हैं, ये ये दोनों मिले हुए हैं। मानो मेरी बात, जो तुम लोग यहां पे अपने आईएसआई जनरल और उसको भेजते रहते हो ना, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ये सब अफगान तालिबान के आशीर्वाद से हो रहा है और तुम्हें ठोकते रहेंगे ये लोग, ये तुम्हें ठोकते रहेंगे, ये नहीं रुकने वाले। तीन अटैक चौबीस घंटे में हो गए हैं, जबकि तुम्हारा आईएसआई का चीफ और जबकि तुम्हारा ख्वाजा आसिफ जो डिफेंस मिनिस्टर है वहां पे उनके पैर छूकर आया है कि हमारे अब्बू जी हमें माफ कर दो यार, इनसे बोलो कि मत अटैक करें हमें। ये क्या कराया, तब जाके तुम जलील हो रहे हो, ख्वार हो रहे हो, इसलिए। अच्छा जी, जो इशाक डर है इनका फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने फिर पाकिस्तान को चूना लगा दिया। इन्होंने बोला है कि ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं, जो जैसे हमारे एनआरआई होते हैं वहां पे ओवरसीज पाकिस्तानी, वो अगर पाकिस्तान में आए और अपने लिए कोई फ्लैट व्लैट खरीदना चाहें तो हम उनके लिए एक लग्जूरियस एक जगह बना रहे हैं। तीन चार सोसाइटी, चार रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स उन्होंने शुरू करे हैं, राइट। लेकिन ये जमीन जो थी पहले अलॉट करी गई थी गरीबों के लिए जो बेघर हैं। स्कैम समझ रहे हैं आप? स्कैम बात आ रही समझ में? स्कैम क्या है? स्कैम यही है कि जो गरीबों के लिए जगह थी वो बोला कि नहीं गरीब गरीब देखो यार, गरीब की क्या औकात है पाकिस्तान में, हैं? गरीब तुम थोड़े दिन और गरीब रह लो यार, जब तुम बचपन से गरीब रहे, तुम्हारे बाप दादा अब्बू सब गरीब रहे, तो तुम क्या दो चार दिन और गरीब नहीं रह सकते, दो चार साल गरीब और नहीं रह सकते? पहले बाहर से डॉलर आने दो, तो सोचा है कि दो अरब डॉलर तक आ जाएंगे अगर वो लोग यहां पे घर अपना खरीद लें। तो ये और इन्होंने चक्रमबाजी करी है और चूरन भेज दिया, लाहौरी चूरन। ठीक है दोस्तों, पाकिस्तान के अस्पताल में इंसुलिन खत्म, डिस्प्रिन खत्म, मेडिसिन खत्म। लोग कह रहे हैं ऑपरेशन के बाद पोस्ट ऑपरेटिव केयर होती है, उसके लिए दवाई नहीं है। बहुत बड़ा वहां पे एक इमरजेंसी हो गई है, क्योंकि Bharat ने बोला चलो तुमने सारी ट्रेड बंद कर दी, तुम दवाई ले लो। अब ये क्या है कि जो Bharat से दवाई जा रही है ना, ये उसके भी पैसे नहीं दे रहे। अब यार जो Bharat में जो मैन्युफैक्चरर है या सप्लायर है, होलसेलर है, वो कहता है साहब हम आपको दवाई देंगे, हमें स्पेशल परमिशन मिल गई इंडियन गवर्नमेंट से कि हम पाकिस्तान कम से कम दवाइयां भेज सकते हैं, ठीक है, लेकिन इसके पैसे तो दोगे ना आप यार। ये खैरात बांटने के लिए थोड़ा ना बैठे, धंधा है यहाँ पे, बिजनेस है, तो धंधा ना करे आदमी, अपना काम ना करे। अच्छा, पाकिस्तानी ने बोला कि सर में दर्द हुआ पाकिस्तान के, तो बोला कि यार India यार एक दवाई दे दो यार, बड़ा सर में दर्द है। तो India ये ले डिस्प्रिन ले ले, डिस्प्रिन खा ले। तो India ने बोला पैसे देना। तो कौन से पैसे? अब तो सरदर्द ठीक हो गया, सरदर्द ठीक हो गया, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस था, जब तक सर में दर्द था तब तक मुझे याद था, अब सर दर्द गया तो तू भी गया, भाग यहां से। ये इन्होंने करा है। अब India वाले भी उनको मेडिसिन सप्लाई करने को राजी नहीं है दोस्तों। अच्छा जी, इसके अलावा मैं आपको बताता हूं, ये जो खबर है एक बड़ी दुखदाई खबर है। संजय शर्मा कश्मीरी पंडित है, ठीक है, इनके पिताजी का नाम काशीनाथ शर्मा है, उनको पुलवामा में मार दिया, ठीक है ना, टेररिस्ट ने उनको मार दिया। और एरिया को कॉर्डन ऑफ करा, वो टेररिस्ट, देखो टेररिस्ट तो मार देंगे उसको ना, फौज जो है, जे एंड के पुलिस है, सीआरपीएफ है, उसको घेर घार के मार देगी उस टेररिस्ट को या उन टेररिस्ट को जिसने ये बहुत गंदा अटैक करा है। मैं अभी एक, एक दो दिन पहले, एक आध दिन पहले आई थिंक आई वाज एक कश्मीरी पंडित कॉन्क्लेव थी, तो उन्होंने मुझे बुलाया, बड़ी इज्जत दी, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कश्मीरी पंडित कम्युनिटी का। तो उन्होंने बुलाया, यार मैंने तब भी बोला था ये कोर्ट में केस, इनसे कुछ नहीं होगा, मैं आपको बता रहा हूँ। अगर कश्मीरी पंडित चाहते हैं कि इज्जत से वापस वैली जाएं तो the government of India must arm the Kashmiri Pandits. मैं ये पहले भी कह चुका हूं, मैं आज भी कह रहा हूं, ये जो इस आदमी को मार दिया ना यहां पे, इस आदमी को क्यों मारा? जो जे एंड के पुलिस के लोगों को ये लोग मार देते हैं, ये क्यों मार देते हैं? मैं आपको बताऊं क्यों मारते हैं ये। कभी आपने सुना कि इन्होंने ये आर्मी के कैंप में घुस के इन्होंने अटैक कर दिया? ये उड़ी उड़ी की कहानी तो पहले की थी, उसके बाद जब से पाकिस्तान को ठोका है और जब से उनकी चूड़ियां कसी हैं तब से कोई टचवुड कोई अटैक नहीं हुआ। क्यों नहीं होता आपको पता है क्यों नहीं होता? ये लोग इसलिए मारते हैं कश्मीरी पंडितों को या कश्मीर पुलिस के, जे एंड के पुलिस के जो लोग जा रहे हैं, कोई नमाज पढ़ने जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है बच्चे के साथ अपने यू नो कहीं पे जा रहा है तो उसके पीठ पे गोली मार दी, क्योंकि वो लोग निहत्थे हैं इसलिए वो अनाम्ड है। ये कश्मीरी पंडित को क्यों मार दिया? ये अनाम था, इसके पास हथियार नहीं था। अगर इसके घर में हथियार होता, इसके घर में ए के फोर्टी सेवन होती और उसको आती, इसकी ट्रेनिंग होती, तो आपको लगता है कि किसी की हिम्मत थी, किसी की मजाल थी, किसी की औकात थी इसके ऊपर गोली चलाता? वो एक चलाता, वहां से सौ का फायर आता। और यही मैंने कश्मीरी पंडित भाई बहन मेरे बैठे थे, यही बात मैंने उनको बोली उस दिन। I said the same thing that unless you pick up weapons given by the state, given by the state, Bharat सरकार जब तक कश्मीरी पंडित जो लड़के हैं लड़कियां हैं उनको Indian Army के कैंप्स में भेजे, सीआरपीएफ के कैंप्स में भेजे, उनकी तीन तीन महीने वहां पे आप, आप ये Indian Army की यूनिट्स हैं कई सारी वहां पे राष्ट्रीय राइफल्स की और वहां पे सीआरपीएफ की यूनिट्स हैं। आप बोलिए कि आपको वहां पे रहना है, इनके लिए अलग से अरेंजमेंट करिए, लड़के लड़कियां वहां पे रहेंगे, पंद्रह बीस पंद्रह बीस पंद्रह बीस हर एक, उनका खाना पीना सब कुछ वहां पे Indian Army will take care, उनका logistics everything Indian Army will take care, right. और अगर उनके वहां पे आने से कोई बिजनेस का लॉस है, उनका बीस पचास हजार रुपए महीना जो कमाते होंगे वो बिजनेस का लॉस है, तो वो बिजनेस का लॉस पूरा करेगी Indian Army. Indian Army को एडिशनल बजट दिया जाए, सीआरपीएफ को एडिशनल बजट दिया जाए कि उनके घर में पैसा पहुंचता रहे, कि उनके घर में खाने पीने की कमी नहीं होनी चाहिए। और इनको यहां पे तीन महीने कुछ मत करो, डेली इनको रगड़ो सवेरे चार पांच बजे उठा के, इनकी फिजिकल फिटनेस पे ध्यान, इनके वेपन पे ध्यान, इनको बोलो कि भाई ऐसे ए के फोर्टी सेवन फायर होती है, इनको माइनर टैक्टिक्स आपको सिखानी पड़ेंगी। और तीन चार महीने बहुत हैं बेसिक बेसिक सिखाने के लिए, ठीक है, तीन चार महीने बहुत हैं। अगर आपको ज्यादा लग रहा है प्रोग्राम, आप छह महीने का कर दो। आप इनको सिखाओ, कश्मीरी पंडितों को लाओ वहां पे, ठीक है ना, और उनको वहां पे सिखा के you send them back into society and you give them a weapon. Don't give them three not three for heaven's sake, जो विलेज डिफेंस कमिटीज को आपने जम्मू में दे रखा है, वो किसी काम का हथियार नहीं है।
क्यों मैं कह रहा हूं, ठीक है, 303 से अगर गोली लग गई आदमी लेट जाता है, ये बात तय है। लेकिन यह भी बात तय है कि 303 आपका, आपको लोड करना पड़ता है बार बार। It is not even a self loading rifle, वो, वो सेल्फ लोडिंग भी नहीं है 303। आप एक बार आप बोल्ट पूरा पीछे करोगे, फिर उसको लोड करोगे, फिर फायर करोगे, फिर करोगे, फिर फायर करोगे। अरे जब तक आपने ये कार्रवाई 2-3 बार करी, वहां पे तो 30 राउंड का बौछार आपके ऊपर ए के फोर्टी सेवन से आ गई। ए के फोर्टी सेवन का जवाब ए के फोर्टी सेवन से होता है। आप ए के फोर्टी सेवन का जवाब आप किसी three not three S L R से नहीं दे सकते, ये Indian Army को पता है अच्छी तरीके से। तो आपको कश्मीरी पंडितों को जो वहां पे वैली में सिख हैं, ठीक है, वो भी दूर दूर के गांव में बसे हुए हैं, जिनके ऊपर ये, ये अटैक कर देते हैं, मार देते हैं, आप सिखों को पंड-, आपको इनको आर्म करना पड़ेगा। और ये जो जम्मू कश्मीर पुलिस के हैं, ठीक है, जम्मू कश्मीर पुलिस के, अ, जो अपने, अ, कांस्टेबल्स हैं, ये सब रैंक्स हैं पूरे, ये बिना हथियार के क्यों जा रहे हैं? इनको भी बोलो कि तुम घर पे जाओगे तुम वेपन लेकर जाओगे। You should have an AK और at least a pistol with you. तुम कहीं पर भी जाओगे तुम हथियार लेकर जाओगे, तुम बिना हथियार के नहीं जाओगे। आप ये कर देंगे ना, काफी हद तक किलिंग्स बंद हो जाएंगी। You have to arm the population. और जिस दिन ये लश्कर और जैश फैश जितने भी ये कार्टून नेटवर्क पाकिस्तान से चलता है, जिस दिन उनको पता चल गया ना वो पंडित है उस घर में और पंडित के घर ए के फोर्टी सेवन है, इनका गला सूख जाएगा, भाग जाएंगे। इनमें औकात नहीं है फायर करने की। वो देखते हैं निहत्ता है यार कश्मीरी पंडित, वो सिख है, वो निहत्ता है, तो निहत्ते को तो गोली मारना है, इसमें कौन सा बड़ा तीस मार खान का काम है यार, इसमें कौन सी बहादुरी का काम है निहत्ते पे गोली चलाना। और मैं टेररिस्ट से पूछता हूं यार, तुम्हें औकात है ना, तुम्हें बड़ा जिहाद का जज्बा है ना, है ना जिहाद का जज्बा, तो जाओ राष्ट्रीय राइफल कैंप के अंदर घुसो, हम भी तो देखें ना कितनी औकात है तुम्हें, हम भी तो तारीफ करें तुम्हारी, हमें भी तो मौका दो यार, हम तुम्हारी तारीफ करें। देखो इतना बड़ा, इतना बढ़िया शानदार बंदा था यार, देखो इसकी क्या औकात थी, ये तो राष्ट्रीय राइफल्स के कैंप के अंदर घुस, घुस के दिखाओ, एक बार घुस के दिखाओ। सुअर की तरह रगड़ेंगे वो लोग जमीन पे, घिस घिस कर मारेंगे तुम्हें आर आर वाले, सुअर की तरह। तुम करके दिखाओ एक बार। ये पंडितों को तुम मारते हो, सिखों को मारते हो, क्यों मारते हो? ये जो जे एंड के पुलिस वाला, वो बेचारा अपने बच्चे के साथ यार, वह मैं, मैं I can not forget, I can not forget, ठीक है, वो अपने बच्चे के साथ बच्चे को लेके मस्जिद गया यार, वो पुलिस वाला नमाज पढ़ने के लिए। इसने निहत्थे आदमी के पीठ पे गोली मार दी, उसके बच्चे के हाथ में। अब तुमने 8 साल के बच्चे के हाथ में गोली मार दी यार, वो नमाज पढ़ने, मतलब तुम्हें बिल्कुल बिल्कुल जानवर हो। You deserve Rashtriya Rifles, you deserve राष्ट्र, तुम्हें राष्ट्रीय राइफल्स ही ठीक करेगी, ठीक है। वही तुम्हारे नजले जुकाम का इलाज ना वही है, वही एंटीबायोटिक मेडिसिन है आरआर। तुम्हें आरआर चाहिए बेटा। और arming the pandits, arming the Sikhs of the valley with sophisticated weapons. हाँ, एक आध कोई बंदा है जो दाएं बाएं हो सकता है, ये आपको मानना पड़ेगा कि ये इसकी एक कॉस्ट है, लेकिन I think you should arm them, give them valid licenses. Special आप बनाइए प्रोग्राम वैली में कि pandits and Sikhs to get licenses, arm them and tell J and K police people, tell them to not move out your house alone. एक तो अकेले नहीं जाना, ग्रुप में जाना है, एंड एवरीबॉडी आर्म्ड।
Everybody armed. आप जाओ, बाजार जाना है ना, दो तीन एक साथ जाओ, ए के फोर्टी सेवन टांग के जाओ, फिर देखते हैं किसकी औकात है जो जे एंड के पुलिस को हाथ लगाए। ये सारे के सारे निहत्तों पे अटैक करते हैं। ठीक है जी। अच्छा, एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से कि चाइनीज जो हैं अमेरिका में बड़ी बड़ी जमीनें खरीद रहे हैं, फार्मलैंड खरीद रहे हैं। चाइनीज कंपनियां बड़ी बड़ी जमीनें खरीद रही हैं वहां पे। और अब अमेरिका को लग रहा है कि हो सकता है कि ये जमीनें चाइना इस्तेमाल कर रहा हो हमारे ऊपर जासूसी करने में या अपना वर्चस्व कायम करने में। मैं बता रहा हूं चाइना के पास इतना पैसा है कि कुछ पता नहीं लगेगा, चुपचाप पता लगा आधा अमेरिका खरीद लिया इन लोगों ने। ठीक है, पैसे का इन्वेस्टमेंट कर करके कर करके। तो मैं इनको अलाउ क्यों करते हो यार? मुझे एक बात समझ में नहीं आती। आप बोलो any Chinese citizen can not buy land in America, कहानी खत्म। India में तो India में तो no foreigner can buy land, आप खरीद ही नहीं सकते, सिंपल सा है रूल, आप मना कर दो। यही इंग्लैंड में कर रहे हैं ये लोग। अरे जो कौम एक मोबाइल फोन को इस्तेमाल कर सकती है स्पाइंग के लिए, टिकटॉक को यूज कर सकती है, एक गेमिंग ऐप को यूज कर सकती है खुफिया उसके लिए, काम के लिए या स्पाइंग के लिए, आपको लगता है वो जमीन खरीद रही हो काहे के लिए खरीद रही है? कद्दू उगाने के लिए जमीन खरीद रही है वो? क्या लौकी मूली उगानी है उसने वहां पे? नो। अब इनको लग रहा है कि जो हमारे मिलिट्री इंस्टॉलेशन हैं, अमेरिकन को लग रहा है, ओ भाई why is so careless as far as the Chinese are concerned? You should simply say, tell your citizens nobody will, law बनाओ, don't sell it to this thing. कल आपको नहीं पता वहां पे चाइनीज हैं, कल को बोलेगा जी नॉर्थ कोरियन ने खरीद लिया, कल आप बोलोगे किसी और ने खरीद लिया, कल किसी पाकिस्तानी ने खरीद लिया। अरे ये तो चाहते हैं कि कलेश हो, आप क्यों अलाउ कर रहे हो? Why is America allowing Chinese citizens to buy land inside the United States of America? You should not permit it. You should only have it for friendly countries if at all. If you, if you belong to a friendly country, you're welcome. Otherwise, no, get out. This should be your policy. One day, you're in for a surprise because the Chinese will use your democracy and your constitution against you, because this is what Pakistan has done to India. They have used Indian constitution and Indian freedom and Indian democracy, because they don't have freedom, they don't have democracy, and they don't have a constitution. Therefore, they use ours against us. And we have wisened up, and it's time that the United States of America also wakes up to the fact that there is a Chinese threat on American mainland. तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है। अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन और आंसर राउंड पे। तो दोस्तों आज सिर्फ दो सवाल हैं। पहला सवाल है वरदराज जी का। वरदराज जी जय हिंद। आप ये कह रहे हैं कि isn't it about time the West, brackets में लिखा Germany, realize that India would never betray Russia. Betraying is something that is not in our DNA. We will always remember who stood by us during our difficult times. अच्छा वरदराज जी, जर्मनी आपको ये नहीं कह रहा कि आप रशिया को बिट्रे करिए, ठीक है ना।
Nobody is asking anyone to betray anybody. First of all, let's be clear. This is not an emotional issue. Yes, we must stand with Russia, uh, not in terms of aggression or attack, but you know, we have stood with Russia in good times and bad, and Russia has stood with us. So ये बात मैं क्लियर कर देता हूं कि those ties of brotherhood and loyalty and culture will remain. इसमें कोई शक नहीं है। इसके अलावा मैं कहना चाहता हूं कि ये सोचना ना कि वेस्ट सोच रहा है कि Bharat रूस को धोखा दे, वेस्ट नहीं चाहता, हमारे खिलाफ कोई साजिश नहीं कर रहा, ठीक है। Fact of the matter is that सब लोग अपना माल बेचने को तैयार हैं क्योंकि Bharat के पास पैसा है। तो पहला कारण यह है, it's about dollars. दूसरी चीज है कि अगर आप जर्मन इक्विपमेंट देखें, military equipment, it is far superior, far superior to Russian equipment. Western equipment is far superior to Russian equipment, ये बात तय है। और कोई भी मुल्क ये नहीं चाहेगा कि India इतना ज्यादा ओवर डिपेंडेंट हो जाए किसी और मुल्क के ऊपर। ये geopolitics के गेम्स हैं। This is not about India betraying और somebody betraying India. Nobody is betraying anybody, let's be very clear. अब जैसे कि मैं आपको बताता हूं कि आ, आ, जो एनएसजी वाले कमांडोज यूज करते हैं MP five, MP five is German, Heckler and Koch का जो है MP five, we use M P nine also infantry battalions में। मैंने खुद चला रखी है एम पी नाइन जब मैं अपनी यूनिट में गया था सत्रह कुमाऊं में, देहरादून में थी उस वक्त यूनिट, तब मैं गया तो मैंने एम पी नाइन चलाई थी, एम पी नाइन है वहां पे। So all these weapons are coming and the latest equipment and all from all over the world is coming into the Indian Army. Germany सिर्फ ये चाहता है कि थोड़ा सा डिपेंडेंस उसके ऊपर भी हो जाए, जाहिर सी बात है। और Bharat ये चाहता है कि किसी के ऊपर डिपेंडेंट ना हो, ना रशिया के ऊपर ना जर्मनी के ऊपर। इसलिए मोदी जी ने आत्मनिर्भर Bharat वाला गेम शुरू करा है, जो कि काफी सक्सेसफुल है। और अब उनको टारगेट दे दिया है पांच अरब डॉलर का एक्सपोर्ट का हर साल का। ये पांच अरब पचास अरब भी होगा एक दिन, आज से पंद्रह बीस साल बाद। तो ये जो मोदी जी ने पूरा शुरू करा ना आत्मनिर्भर Bharat, ये इसी के लिए है जो आप बोल रहे हैं। जब तक हम लोग पूरी तरीके से आत्मनिर्भर नहीं होते, जिसमें समय लगेगा, लेकिन जिसको कहते हैं कि दो सौ की स्पीड पे हम बढ़ चुके हैं आगे, दो सौ की स्पीड पे। तो सिंपल सी बात है कि जब India के पास पैसे होंगे और India बोलेगा तो दुनिया भर वाले लोग आएंगे और बोलेंगे साहब ये ले लो, ये हमसे ले लो, उनके ऊपर रशिया से क्यों ले रहे हो, हमसे ले लो, रशिया बोलेगा अमेरिका से क्यों ले रहे हो, हमसे ले लो। वो नॉर्मल सी बात है, वो चलता रहता है, नथिंग टू वरी अबाउट। अच्छा, आ, मानव शर्मा जी, हेलो मेजर साहब, जय हिंद। जय हिंद Manav ji. I have a small question. Will it be worth for Indian Air Force to acquire new latest fighter jets from Russia like MiG-35 or Sukhoi 35 in order to fill up the gap of depleting IAF squadrons? It would give India an added advantage of getting upgraded technology that exist, existing Sukhoi 30 or MiG-29, another maybe cheaper and quicker option. Regards, Manav Sharma. अच्छा मानव जी, पहली बात तो आपके सवाल के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सर ऐसा है ना कि that is the whole idea that I was trying to explain in the previous question. The idea is to be Atmanirbhar, not to import, right? जो अंडर लाइसेंस हम लोग बनाते भी हैं सुखोई शुखोई मिग विग वगैरह, idea is to be Atmanirbhar, that is the long term plan, है ना। बाकी बीच में अगर हम किसी के साथ, देखिए आपको एक बात समझनी पड़ेगी कि ओवरऑल देखो, आ, कुछ ऐसी चीज हो सकती है S four hundred, S five hundred which are the best systems in the world, right? But अगर आप टैंक्स का देखें, अगर आप एयरक्राफ्ट का देखें, I, I don't think, I don't think, uh, China और Pakistan have anything like the Rafale. जो हमारे पास रफेल आए हैं ना, चीन ने कभी ख्वाब में नहीं सोचा। और चीन के पास सुखोई फुखोई दुनिया भर के पड़े हुए हैं, रूस से लेकर खुद भी बनाते हैं वो लोग। चीन ने कभी ख्वाब में नहीं सोचा कि रफेल जैसा एयरक्राफ्ट। अब रफेल जो है, I think what we should do, जब तक हम लोग आत्मनिर्भरता की तरफ नहीं जाते, what India should do is सौ दो सौ रफेल बनाने की Bharat में फैक्ट्री डालें, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर लें, और जो, अ, ये जो डिसॉल्ट वाले हैं उनको बोला जाए कि आप यहाँ पे फैक्ट्री खोलो और यहाँ पे रफेल बनाओ India में with the same technology, and India should have Rafale squadrons. और बाकी जो, क्योंकि, अ, ट्विन इंजन है वो, और जो सिंगल इंजन के लिए आपका तेजस है, और अगर आपको और चाहिए तो आपका ग्लोबल टेंडर तो है ही, उसके ऊपर वो आई थिंक एक सौ छब्बीस odd aircraft we were talking about, that we should do. I think that is the way forward. फिर उस टेंडर में रशिया, अ, हिस्सा ले ले, कोई और हिस्सा ले ले, बट ओवरऑल जो हमारा इक्विपमेंट प्रोफाइल है ना, ओवरऑल इक्विपमेंट प्रोफाइल वो रशिया से धीरे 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 चेंज हो रहा है, धीरे धीरे चेंज हो रहा है। We are getting Israeli equipment, special forces में जो भी टेवर शेवर यूज करते हैं तो ऑल I W I की तो बनी है ये। यूजिंग आपके India पैरा एस एफ वाले जो यूज कर रहे हैं वो तो that is all this thing Israeli stuff. They, they use other weapons also, M four भी यूज करते हैं, ए के एस भी यूज करते हैं, बट जो उनकी स्टैंडर्ड राइफल है Tavor, that they using the Israeli weapons. There are South African, you know anti material rifles in the Indian army. वो जो साउथ अफ्रीकन राइफल है ना, that is like, that is equal to two motorcycles put together है। जो एक के बाद एक दो मोटरसाइकिल, उस, उससे लंबी तो राइफल है वो, एंटी मटेरियल राइफल। वो मैंने देखी है, हाथ में पकड़ी है मैंने। One person can't lift it, I at least I could not lift it, very heavy, but all this equipment is coming है। So we are generally moving, I am not saying moving away, but हमारा जो इक्विपमेंट प्रोफाइल है वो डाइवर्सिफाई हो रहा है। उसमें फ्रेंच इक्विपमेंट भी है, उसमें अमेरिकन इक्विपमेंट भी है, उसमें ये वो दुनिया भर का। अब देखो लेटेस्ट हमारे हेलीकॉप्टर्स कौन से हैं, हमारे पास चिनूक्स आ गए ना, हमारे पास अपाचीज आ गए। We are talking about, uh, those, uh, you know जो नेवी के लिए हेलीकॉप्टर्स, uh, हमने कुछ लिए हैं, मैं नाम उनका सी एच फिफ्टी फोर है something Romeo, those, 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 uh, helicopters which we have got, Poseidon aircraft. So ये जो चीज़ें हैं ना हमारे पास, इसका हमारा इक्विपमेंट प्रोफाइल धीरे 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 बदल रहा है। और इसमें काफ़ी बदलने का ये मतलब नहीं कि हम रूस को छोड़ के हम किसी और मुल्क को जा रहे हैं। रूस को छोड़ के हम, अ, ज़्यादातर आत्मनिर्भरता पे कर रहे हैं। जैसे कि एयरक्राफ्ट कैरियर हमारा निकल गया, वो आत्मनिर्भरता पूरा मेड इन India था, seventy six percent was Indian. इसके अलावा what is happening is that we are buying from all over the world now. We are not depending only on one supplier or two suppliers. We are buying from all over the world. तो ये चल रहा है दोस्तों। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पसंद आए ना तो लाइक जरूर करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, Bharat माता की जय।